शामली जनपद में वर्ष 2023 में एक नए डीएम आए हैं जो नोएडा में रहे हैं। आज सीधा उन्हीं से बात कर लेते हैं। शामली जनपद में जो मेरे साथ डीएम महोदय हैं, सीधा उन्हीं से बात कर लेते हैं। रविंद्र सर, आपका स्वागत है News24 के साथ। आज शामली डिस्ट्रिक्ट में आपकी फर्स्ट ज्वाइनिंग है, फर्स्ट डे है, तो कैसा दिशा निर्देश रहेगा आपकी ओर से?
जैसा कि आपने बताया ये सही है, मैंने कल ज्वाइन कर लिया था शामली में, आज से जन सुनवाई भी मैंने शुरू कर दी है। मेरी सबसे पहली प्राथमिकता यही होगी कि मैं पूरी आमजन के लिए, पूरी जनता के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अप्रोचेबल और एक्सेसिबल रहूँ, कि लोग अगर यहाँ पे बिना किसी संकोच के मेरे सामने आ सकें, किसी भी वक्त मुझे अपनी समस्याओं को बता सकेंगे, तो मैं कहूँगा और मैं समझूँगा कि मेरे लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो ख़त्म हो गया है। उसके अलावा आगे आने वाले समय में मैं सभी विभागों से उनके जो भी यहाँ पे वो कार्य कर रहे हैं और जो भी समस्याएं उनको आ रही हैं और जो उनकी परफॉर्मेंस है और अगले तीन चार महीने का जो उनका एक्शन प्लान है उसका रिव्यू करूँगा, मॉनिटरिंग करूँगा। जो बेसिक चीज़ें हैं जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा, रोज़गार सृजन, ये डेफिनेटली प्रायोरिटी पे रहेंगे। शासन से अलग-अलग समय पे जो भी दिशा निर्देश आते रहेंगे उनके अनुपालन में नियमानुसार जनता के लिए कार्रवाई की जाती रहेगी।
सर, आप नोएडा में यमुना एक्सप्रेस वे अथॉरिटी के ईसीओ रहे हैं, तो यहाँ भी हमारी बेल्ट यमुना से जुड़ी हुई है, क्योंकि अदर स्टेट आ जाता है हरियाणा Uttar Pradesh के बाद, ये लास्ट डिस्ट्रिक्ट है Uttar Pradesh का। तो यहाँ से जो यमुना का एरिया शुरू होता है उसको लेकर के काफ़ी चैलेंजेस सामने रहते हैं। आपके पास जितने भी विभाग हैं, क्योंकि आपकी फर्स्ट अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे, तो उसको देखते हुए जितने भी आपके विभाग हैं उनको किस तरह से दिशा निर्देश करेंगे ताकि आने वाले समय में जो भी आपके पास शिकायतें आती हैं उनका निस्तारण समय से किया जा सके?
गौतम बुद्ध नगर में जो औद्योगिक विकास था उसका सिस्टम थोड़ा अलग था, क्योंकि वो एरिया नोटिफाइड था UP industrial area development act 1976 के तहत। तो <clears throat> उसके हिसाब से, एक्ट के हिसाब से यहाँ पे कोई एरिया नोटिफाइड है या नहीं है और उसमें कौन-कौन से नियम है, ये थोड़ा सा मैं समझूंगा। बाकी औद्योगिक निवेश को प्रोत्साहन देने के लिए और रोज़गार सृजन के लिए मैं यहाँ पे जो भी उद्योगपति हैं और व्यापार मंडल हैं उन सभी के साथ बैठक करूँगा और उनकी समस्याओं का निस्तारण करने की कोशिश करूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। मेरे साथ मौजूद थे शामली डीएम रविंद्र कुमार जी, जिन्होंने बताया कि आज इनका फर्स्ट डे है, कल इन्होंने ज्वाइन किया था और आज से ही जन शिकायतें जो है सुनना शुरू कर दी हैं। अपने विभाग के सभी कर्मचारियों और अधिकारियों को ये दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि किसी भी शिकायत को तुरंत संज्ञान लिया जाए और उसका निस्तारण भी तत्परता से किया जाए।